आज की इस वीडियो में जानिए दस सबसे शक्तिशाली हिंदू देवताओं के बारे में नमस्कार और स्वागत है आप सभी का The Divine Tales YouTube चैनल पर एक बार फिर आपको पहले ही बता दें कि बिना किसी भी दुर्विचार के हमने इस लिस्ट को बनाया है और हम सभी के बीच देवताओं की शक्तियों को लेकर मतबेध हो सकते हैं कौन है इस सूची में नमबर एक पर ये जानने के लिए इस वीडियो को अंततक देखें वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें Amazon पर The Divine Tales स्टोर के बारे में यहां आप धार्मिक वस्तुएं जैसे कपड़े, किताबे और पूजा की सामगरी इत्यादी खरीच सकते हैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं तो चलिए अब किसी भी पूर्वग्रह को त्याक कर देखें 10 सबसे शक्तिशाली हिंदू देवता इस क्रम में सबसे पहले बात करेंगे यमदेव की यमदेव को इस संसार का पहला मनुष्य कहा जाता है जो मृत्यू को प्राप्त हुआ यमदेव का प्रसिद्ध मंदिर तमिल नाड के श्रीवंजियम में स्थित है दार्मिक ग्रंथों के अनुसार यम सूरे और सरन्यू के पुत्र है शनीदेव के सौतेले बाई माने जाने वाले यमदेव का हिंदू दर्म के अलावा पारसी और जावा के दर्म ग्रंथों में भी उल्लेक मिलता है हमारी सूची में नौवे क्रमांग पर स्थान मिला है देवताओं के राजा इंद्र को वेदों के अनुसार इंद्र देवताओं के राजा है इंद्र बिजली तुफान बारिश और नदियों के स्वामी है स्वर्ग पर इंद्र देव का राज है इंद्र की सवारी समुन्दर मन्थन से उत्पन हुआ एरावत हाथी है और उनका सबसे शक्तिशाली हतियार वज्र है महायोदा इंद्र ने वृत्र नामक दैते का अंतकर इस संसार में बारिश और दूप के रूप में हर्याली और खुशाली लाई बौध दरम में भी इंद्र देव को शक्र के रूप में पूजा जाता है अगला स्थान मिला है गौतम बुद्ध को दर्शकों आप में से कई लोग ये कहेंगे कि गौतम बुद्ध बौध थे लेकिन वैशनव मानते हैं कि बुद्ध बगवान विश्णू के अवतार थे आठवी सदी में बुद्ध की निर्वान प्राप्ति के बाद उन्हें देवता के रूप में पूजा जाने लगा सिदार्च से बुद्ध तक का सफर कम चमतकारी नहीं था लेकिन महात्मा बुद्ध का सबसे बड़ा हथियार अहिंसा थी और इसी लिए हमारी सूची उनके बिना अदूरी रह जाती अब हम स्क्रीम पर देख सकते हैं ब्रह्मधेव को बगवान ब्रह्मा इस ब्रह्मान्ड के रचेता है उनके चार मुख चार अलग-अलग दिशाओं में देखते हैं ब्रह्म को स्वयंबू यानि खुद से जना हुआ मानते हैं वानी के स्वामी चारो वेदो के रचेता ब्रह्मा जी त्रिमूर्ती में से एक है कुछ पुरानों में ये भी उलेख मिलता है कि ब्रह्मा जी की उत्पत्ती बगवान विश्नु के नाभी कमल से हुई थी हमारी सूची में अगले देवता है बगवान गनेश गनपती और विनायक के नाम से भी प्रसिद्ध बगवान गनेश के बारत, नेपाल और श्री लंका में करोडो बक्त है हिंदू ही नहीं जैन और बौध दरम में भी बगवान गनेश को माननेता दी गई है बगवान गनेश को विग्ण हर्ता कहा गया है जिसका मतलब है कि वो रास्ते में आने वाली हर अर्चन को दूर कर सकते है रिद्धी सिद्धी के स्वामी गनेश को हिंदू पूजा में सबसे पहले पूजे जाने का प्रावधान है क्रमांग पांच पर है रामभक्त हनुमान जी रामायन में निरनायक भूमी का निवाने वाले हनुमान जी बहत शक्तिशाली देवता है हनुमान जी को बुवाद शिव का अवतार भी माना जाता है अंजना और केसरी पुत्र हनुमान को वायू पुत्र भी कहा जाता है क्यूंकि वायुदेव ने उनके जनम में बूमिका निवाई थी रामायन में हनुमान कई बार अपना आकार बदलते हैं सुक्ष्म रूप से लेकर हिमाले परवत उठाने वाले विक्राल रूप को दारन करने वाले हनुमान के पास सभी देवी देवताओं ने अस्त्र शस्त्र और विद्याओं का ऐसा बंडार दिया है कि हनुमान जी को युद्ध में हराना असंभव है अब दर्शकों हम पहुँच चुके हैं अपनी सूची में चौथे स्थान पर और हमारे सामने हैं भगवान कृष्ण भगवान कृष्ण को स्वयम हरी या भगवान विश्णू का मानव अवतार माना जाता है कृष्ण का बचपन चमतकारों और शरारतों से बरा रहा कृष्ण अपने जीवन की अलग-अलग अवस्थाओं में कभी एक शरारती ग्वाला रहे कभी प्रेमी तो कभी साक्षात भगवान नरायनस्त्र परशू और सुदर्शन चक्र से संपन भगवान कृष्ण ने बिना कोई भी शस्त्र उठाए महाबारत के महयुद्ध में पांडवों को जीत दिलाई थी इसी से इस महायोद्धा की शक्तियों का अनुमान लगाया जा सकता है तीसरे क्रमांग पर हैं मर्यादा पुरुशोतम भगवान राम रामचंद्र भगवान विश्णू के साथ में अवतार थी दुनिया का सबसे बड़ा महा काव्यर रामायन भगवान राम की कहानी पर ही आदारित है क्रिश्ण के साथ साथ राम को भी भगवान विश्णू के सबसे महत्वपून अवतारों में से एक माना जाता है उनकी पत्नी देवी सीता को माता लक्ष्मी का अवतार माना गया है भगवान राम को उनके गुरु विश्वमित्र ने सभी अस्त्र शस्त्रों से संपन्न किया था भगवान राम, काल चक्र, विश्नु चक्र, इंद्रास्त्र, ब्रह्मास्त्र, पशुपतास्त्र और भी कई अस्त्रों शस्त्रों के स्वामी थे। उन्होंने लंका के शक्तिशाली असुर रावन को वानर सेना की मदद से हराया था और ये उन्हें एक शक्तिशाली महायोदा बनाता है तो दर्शकों अब हम पहुँच चुके हैं हमारी सूची में दूसरे क्रमान्त पर विश्नु देव ने वैश्नव भगवान विश्नु को हरी का रूप या परमपिता परमेश्वर मानते हैं भगवान विश्नु संसार का संचालन करते हैं जब जब इस प्रित्वी पर पाप की अती होती है, भगवान विश्णु अवतार लेकर बुरी शक्तियों का अंत कर देते हैं. उनकी शक्तियां असीम हैं, पर हमारी सूची में जो देवता सबसे पहले स्थान पर है, आप सभी समझ ही गए होंगे। त्रिमूर्ती के तीसरे देव, भगवान शिव हिंदू देवताओं में सरप्रथम आते हैं. भगवान शिव दर्ती के नियोजित विनाश के लिए जिमेदार हैं. विनाश और स्विजन का ये क्रम लगातार चलता रहता है. हिंदू गरंथों में भगवान शिव को निराकाद असिमित ब्रह्म आत्मा माना गया है जिससे पूरी स्विष्टी का स्विजन हुआ है आधियोगी बगवान शिव ध्यान और कला के स्वामी है अस्त्रशस्त्र वर्दान में देने वाले बगवान शिव समस्त ज्यान के स्वामी है और इसलिए बगवान शिव ही हिंदू दरम क सबसे शक्तिशाली देवता है प्रिये दर्शकों आज की इस वीडियो में इतना ही लेकिन ध्यान दे हमारा उदेश्य किसी को ठेस पहुचाना हरगिस नहीं है दर डिवाइन टेल्स पर आध्यात्मिक और ज्यानवर्दक वीडियो का ये सिलसिला यूही चलता रहेगा फिलहा आज की इस वीडियो में इतना ही हमारी सबी वीडियो देखते रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें दर डिवाइन टेल्स यूट्यूब चैनल और लाइक करें हमारा फेस्बूक पेज अब हमें इजाज़त दीजिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया